तो देखिए, मैं आपको क्वेश्चन के माध्यम से भारत के जितने भी बांध हैं पूरा आपको याद करवा दूंगा क्वेश्चन के माध्यम से। तो वीडियो को अंत तक देखें और जान जाइए कि जो बांध से रिलेटेड क्वेश्चन हर एग्जाम में एक दो क्वेश्चन आते ही हैं, तो ये पढ़ना भी बहुत ज़्यादा जरूरी है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो चलिए यहाँ पहला क्वेश्चन देख लीजिए, हीराकुंड बांध जो कि दुनिया का सबसे बड़े बांधों में से एक है, किस नदी पर बनाया गया है? तो हीराकुंड बांध किस नदी पर है? महानदी। कौन सी नदी पर है? महानदी पर हीराकुंड बांध है। अब देखिए, इस बांध के बारे में काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक बताने वाला हूँ। ये जो बांध है उड़ीसा में है। कहाँ है? उड़ीसा में है। इसकी लंबाई कितनी है? 4.8 किलोमीटर। इसकी लंबाई होगी 4.8 किलोमीटर। यह कहाँ है? उड़ीसा में है। यह कब बना था? तो उन्नीस सौ सत्तावन। कब बना था? उन्नीस सौ सत्तावन में। और कहाँ पर है, मतलब जगह का नाम क्या है? तो सबलपुर। क्या नाम है? सबलपुर। तो ये चार पॉइंट अभी आपको याद रखने हैं। कौन कौन सा? उड़ीसा में है, 4.8 किलोमीटर लंबाई है, कब बना था? उन्नीस सौ सत्तावन में। और कहाँ, जगह कौन सा है? सबलपुर। और यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट बांध है, जैसे श्री शैलम बांध। श्री शैलम बांध जो है कृष्णा नदी पर है और आंध्र प्रदेश में। श्री शैलम बांध कृष्णा नदी आंध्र प्रदेश। फिर है राजघाट बांध, याद रखिएगा राजघाट एग्जाम में पूछा भी गया था। तो राजघाट बांध कहाँ है? बेतवा नदी पर है, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश की सीमा पर। कहाँ है? उत्तर प्रदेश मध्य प्रदेश की सीमा पर। फिर आपका हीराकुंड बांध आता है। हीराकुंड तो काफ़ी महत्वपूर्ण है, महानदी पर है, उड़ीसा में है। गंगापुर बांध और जयकवाड़ी बांध, गंगापुर बांध और जयकवाड़ी बांध किस नदी पर है? गोदावरी पर, महाराष्ट्र में। अब हीराकुंड बांध से ही एक रिलेटेड क्वेश्चन है। हीराकुंड बांध निम्नलिखित में से किस राज्य में है? तो अभी बताया मैंने, हीराकुंड बांध उड़ीसा में है। इस क्वेश्चन को रट लेना है। जैसे ही ये क्वेश्चन अभी हाल ही में पिछले वर्ष के एक एग्जाम में पूछा गया था, राजस्थान के किस जिले में बहुउद्देशीय सिंचाई परियोजना, बहुउद्देशीय सिंचाई परियोजना परवन निर्माणाधीन है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा झालावाड़। झालावाड़ वो जगह कहाँ पर है? झालावाड़। किस जिले में, कौन सी जिला है? झालावाड़ में परवन नाम का निर्माणाधीन है। निजाम सागर बांध निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो देखिए निजाम सागर बांध कहाँ है? तेलंगाना में। और ये किस नदी पर स्थित है? तो मंजीरा, मंजीरा नदी पर। मंजीरा किसकी सहायक नदी है? तो सहायक नदी है ये, ये किसकी सहायक नदी है? गोदावरी की। और मंजीरा नदी पर ये जो बांध निजाम सागर ये कब बना था? 1923 में। 1923 में ये बांध बना था। और गोदावरी नदी के बारे में जानते ही हैं, ये दक्षिण, दक्षिण की गंगा इसे कहा जाता है। किसको? गोदावरी नदी को। तो इतना काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट था निजाम सागर बांध के बारे में। यहाँ पर कुछ और इंपॉर्टेंट बात देख सक-, देख लेते हैं। तुंगभद्रा, तुंगभद्रा परियोजना कर्नाटक के तुंगभद्रा नदी पर है, यानी तुंगभद्रा परियोजना कहाँ है? कर्नाटक में है। और कौन सी नदी है? तुंगभद्रा नदी पर। वैसे ही आंध्र प्रदेश में कृष्ण नदी पर सागर परियोजना बनाया गया है। मयूराक्षी परियोजना पश्चिम बंगाल में मयूराक्षी नदी पर है। इतना इंपॉर्टेंट पॉइंट था, याद रखना है। सलाल परियोजना, सरिया, सलाल परियोजना कौन सी नदी पर स्थित है? तो सलाल परियोजना आपकी चिनाव नदी, चिनाव नदी पर स्थित है। केवल यही याद रखना है, इससे ज़्यादा क्वेश्चन बनेंगे नहीं। लेकिन सलाल परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो चिनाव नदी पर। अब यहाँ देख लेते हैं जम्मू और कश्मीर में कुछ अन्य महत्वपूर्ण बांध। जम्मू कश्मीर के कुछ बांध, एक बगलिहार बांध है, एक बगलिहार बांध है जो कि चिनाव नदी पर है, एक दुलहस्ती बांध है जो कि चिनाव नदी पर है, एक नीमो बजगो बांध है जो कि सिंधु नदी पर। तो ये तीनों काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो कि जम्मू कश्मीर के महत्वपूर्ण बांध हैं।
कर्नाटक में निम्नलिखित में से कौन सा बांध स्थित है? अभी मैंने बताया था कि तुंगभद्र बांध जो कि कर्नाटक में है और ये किस नदी पर है? तो तुंगभद्र नदी पर ही है तुंगभद्र बांध। यहाँ पर एक कर्नाटक के बांध का एक चार्ट दिया जा रहा है जिसको आपको रट लेना है। जैसे अलमट्टी बांध, अलमट्टी बांध कृष्णा नदी पर, भद्रा बांध भद्रा नदी पर, हेमावती बांध हेमावती नदी पर, लखिया बांध लखिया नदी पर, लिंगनामिकी बांध सराव, सराव, शरावती नदी पर, मलप्रभा बांध मलप्रभा नदी पर और सुप्रा बांध काल, काली नदी पर, तुंगभद्रा बांध तुंगभद्रा नदी पर। तो ये कर्नाटक के कुछ इंपॉर्टेंट बांध है, इसको आपको रट लेना है। श्री सैलम जल विद्युतीय ऊर्जा संयंत्र किस नदी पर बनाया गया है? तो ये श्री सैलम याद रखिएगा, श्री सैलम कृष्णा नदी पर है। कौन सी नदी? कृष्णा नदी पर है। और ये है कहाँ? तो आंध्र प्रदेश में। कहाँ है? आंध्र प्रदेश में। आंध्र प्रदेश में कर्नूल, कर्नूल जिले में। कहाँ पर? आंध्र प्रदेश के कर्नूल जिले पर यह बांध बनाया गया है। और यहाँ पर देखिए कुछ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बांध हैं, जैसे भाखड़ा नांगल बांध हिमाचल प्रदेश में है, टिहरी बांध उत्तराखंड में है, हीराकुंड बांध उड़ीसा में है, नागार्जुन बांध आंध्र प्रदेश में है, सरदार सरोवर गुजरात में, कोयना महाराष्ट्र में, बा, बाली मेला उड़ीसा में। तो ये काफ़ी बार एग्जाम में पूछे गए हैं, जिसका एक लिस्ट तैयार किया गया। भाखड़ा नांगल, टिहरी, हीराकुंड, नागार्जुन, सरदार सरोवर, कोयना और बाली मेला, ये जो तीन तीन छः सात इंपॉर्टेंट बांध है जो कि आपको याद रखने ही याद रखने हैं। भारत में निम्नलिखित में से कौन सा बांध सबसे ऊंचा है? मतलब सबसे ऊंचाई पर बांध कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा टिहरी बांध। टिहरी बांध भारत का सबसे ऊंचा बांध है, जिसकी की हाइट 261 मीटर है। कितनी है? 261 मीटर है। और यह जो है उत्तराखंड, कहाँ पर है? उत्तराखंड, उत्तराखंड में स्थित है। कौन सी नदी पर? भागीरथी नदी पर। कौन सी नदी? भागीरथी नदी। और ये दुनिया का आठवां ऊंचा बांध है, दुनिया का आठवां ऊंचा बांध है। इस क्वेश्चन को डायरेक्ट याद रखना है। माता टीला बांध, माता टीला बांध कहाँ स्थित है, ये किस नदी पर स्थित है? तो ये बेतवा नदी पर स्थित है। कौन सी बांध? माता टीला बांध बेतवा नदी पर। अब यहाँ पर कुछ जानकारियाँ हैं, जैसे सरदार सरोवर बांध नर्मदा नदी पर है। सरदार सरोवर बांध कहाँ है ये भी जानते हैं, गुजरात में है, नर्मदा नदी पर। दूसरी इंपॉर्टेंट बांध उकाई बांध, उकाई बांध कहाँ किस नदी पर है? ताप्ती नदी पर, याद रखिएगा उकाई बांध। फिर आता है गंगाऊ बांध, गंगाऊ नदी बांध किस नदी पर है? तो केन नदी पर। गंगाऊ बांध कहाँ है? केन नदी पर। मैंने पीछे के क्वेश्चन में बताया है, आपको एक लिस्ट दिया था, उसमें बताया था बाण सागर बांध किस राज्य में स्थित है, तो आपको ये कमेंट करके बताना है कि बाण सागर बांध किस राज्य में स्थित है। यहाँ पर कुछ लिस्ट आपको दिखेंगे, जैसे महाराष्ट्र के महत्वपूर्ण बांध कोयना बांध, राधा नगरी बांध और भातसा बांध। महाराष्ट्र के तीन बांध जो है कोयना बांध, राधा नगरी और भास्ता बांध। फिर दूसरा जो है गुजरात, गुजरात के हैं, गुजरात के जो इंपॉर्टेंट बांध है मिट्टी बांध, मिट्टी बांध, सरदार सरोवर, उकाई बांध, दंतीवाड़ा बांध। फिर आपके आंध्र प्रदेश के नागार्जुन, नागार्जुन बांध, श्रीशैलम, कल्याणी बांध और कमडल्लू बांध। फिर आपके मध्य प्रदेश के इंदिरा सागर बांध, बाण सागर बांध, के केरवा बांध और ओकाश्वेश्वर बांध। तो यहाँ पर आपके क्वेश्चन में पूछा ही गया था बाण सागर बांध कहाँ है, तो कहाँ है बाण सागर बांध? मध्य प्रदेश में।
बाण सागर बांध किस नदी पर स्थित है? तो अभी पढ़ा बाण सागर बांध मध्य प्रदेश में। अब नदी कौन सा है? तो नदी है आपकी सोन नदी। आपको ये क्वेश्चन कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। राणा प्रताप सागर बांध किस नदी पर स्थित है? हीराकुंड बांध किस नदी पर स्थित है? तो हीराकुंड बांध महानदी पर स्थित है। ये लिस्ट याद कर लीजिए। भारत में सबसे ऊंचा बांध, सबसे ऊंचाई पर बांध कौन सा है? टिहरी बांध, अभी मैंने बताया, जो कि उत्तराखंड पर, उत्तराखंड में है, भागीरथी नदी पर। भारत में सबसे लंबा बांध, सबसे लंबा बांध कौन सा है? हीराकुंड बांध है, जो कि उड़ीसा पर महानदी पर स्थित है। भारत का सबसे पुराना बांध, सबसे पुराना बांध कौन सा है? कलनई बांध, कलनई बांध, जो कि तमिलनाडु में है, कावेरी नदी पर। तो ये तीनों आपको इंपॉर्टेंट है। रिहंद नदी घाटी परियोजना ये कहाँ है? रिहंद नदी घाटी परियोजना कहाँ है? तो ये आपका है उत्तर प्रदेश में, यूपी, एमपी और छत्तीसगढ़। कौन सा गढ़? छत्तीसगढ़ में ये फैला हुआ है, लेकिन ये परियोजना कहाँ है? तो यूपी में है। और इसे, इसे जो है गोविंद, गोविंद बल्लभ पंत सागर के नाम से भी जाना जाता है। गोविंद पंत बल्लभ पंत सागर के नाम से रिहंद नदी, रिहंद नदी परियोजना घाटी को जाना जाता है। मसानजोर जल विद्युत परियोजना किस नदी पर स्थित है? मसानजोर जल विद्युत परियोजना जो कि एक झारखंड में स्थित है। कहाँ स्थित है? झारखंड में। कहाँ स्थित है? झारखंड में स्थित है। ये मयूराक्षी नदी पर पर बना हुआ है। मसानजोर जल विद्युत परियोजना कहाँ बना हुआ है? झारखंड में मयूराक्षी नदी पर 1955 में। तो ये लिस्ट का आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसे याद कर लीजिएगा। ये आपको मैं एक लिस्ट दे रहा हूँ, ये भी एक लिस्ट है, इसको भी आपको याद रखना है। और एक ये लिस्ट है, आप तीनों लिस्ट में अगर आप पूरा याद कर लेते हैं तो आपका एग्जाम में इस टॉपिक से एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा।